मैं है इस्लामोदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स भिमंडी के ग्रामीड इलाके से एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां भिमंडी के ग्रामीड इलाके पढगा खंडोली मोड पर एक भयाना खास सा हुआ है पढ़गाई इलाके से एक काले पिले रंग की बुलोरो गाड़ी जिसका नंबर है MH04E1771 और इसे ड्राइब करने वाले ड्राइबर का नाम जावेद बताया गया है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से एक कैंटेनर बुलोरो गाड़ी को टक्कर मार दिया है प्राब जानकारी के मुताबिक ड्राइबर जावेद पढ़गा इलाके से 12 पैसेंजर को लेकर मुंबई हाईवे नाशिक की दिसा में होकर खंडोली की तरफ जा रहा था इस गाड़ी में 3-4 स्टूडेंट्स और बाकी अन्य पैसेंजर बैठे हुए थे इस सफर के दावरान जैसे ही गाड़ी पढ़गा के खंडोली मोड के पास पहुँची उसी दावरान सामने से तेज रफतार आ रहे एक कैंटेनर से ड्राइबर जावेद की ब्लोरो गाड़ी को जोरदार टकर मारते हुए ब्लोरो को करीब सव से डेड़ सो मीटर दूर घसेटते हुए ले जाकर सड़क किनारे फेक दिया इस वारदात में टकर इतनी भीसड और जोरदार थी कि घटना स्थल पर ही चार लोगों की मौत हो गई और ब्लोरो गाड़ी में बैठे अन्य आठ पैसेंजर पुरी तरह से घायल हो गए है इस घटना की जानकारी मिलते ही अस्थानिय लोगों ने ब्लोरो गाड़ी से जल्द से जल्द घायलों को निकाल कर नजदी की सरकारी अस्पताल में पहुंचाया है जहां पर चार पैसेंजर की मौत की पुष्टी की गई है वहीं आठ अन्य पैसेंजर जो इस घटना में बुरी तरह से जखमी हुए है उनका इलाज जारी है वहीं इस हाथसे में घायल ट्राइवर जिसकी हालत नाजुक बताई जा रही है जिसे आगे के इलाज के लिए कलवा के एक अस्पताल ले जाया गया है